देखो प्रोबेबिलिटी तो किसी पे भी पूछी जा सकती है, इसलिए प्रोबेबिलिटी का कॉन्सेप्ट जो कि बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होना जरूरी कि आप टोटल आउटकम्स देख लो और जो आपको चाहिए वो फेवरेबल आउटकम्स होती है। क्वेश्चन बन गए यहाँ पर, आपसे कह रहा a letter of English alphabet is chosen. आपने एक इंग्लिश अल्फाबेट के लेटर्स ले रखे और आपको कोई एक लेटर चूज करना है, तो आपसे कह रहा है determine the probability that the letter जो भी आपने लिया है इज अ कॉन्सोनेंट, वो कॉन्सोनेंट हो। तो अब आप ये देखोगे कि इंग्लिश अल्फाबेट के अंदर कितने कॉन्सोनेंट होते हैं, पाँच वोवेल होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट होते हैं, 5 और 21 मिलाकर के 26 हो जाते हैं। तो आपके पास कॉन्सोनेंट कितने हैं, 21। पहली बात तो टोटल लेटर कितने हैं, 26, और कॉन्सोनेंट कितने हैं, 21। तो ये हो जाएगी 21 डिवाइडेड बाई 26 प्रोबेबिलिटी, मतलब option number C is the correct. तो इस तरह से आप क्वेश्चन डिजाइन कर सकते हैं। बस एक मेन कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, वो है जिस भी इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी अगर आपको देखनी है तो उस इवेंट के फेवरेबल केस और नीचे टोटल केसेस ले लो आप। Thank you so much, hope so समझ में आ गया होगा।